विश्व भर में फैली नोवल कोरोना वायरस की बीमारी को मात देने में सरकार की मदद करें। आप सभी से अनुरोध है कि भारत सरकार द्वारा लागू किए गए लॉकडाउन को गंभीरता से फॉलो करें। इसके अधीन आए सभी आदेशों का पालन करें। हम एकजुट होकर ही इस बीमारी को हरा सकते हैं। घर में रहें, स्वस्थ रहें।
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज हम एक खास विषय पर चर्चा करेंगे क्योंकि जिस बारे में हम आपसे आज बात करेंगे वो समस्या अधिकतर लोगों को होती है, पर अक्सर लोग इस समस्या को इग्नोर कर देते हैं और उसके बाद किडनी की खराबी की समस्या से परेशान होते रहते हैं। आज हम आपको किडनी खराबी के संकेत, उसकी जांच और उसके आयुर्वेदिक उपचार के बारे में बात करेंगे। इससे पहले हम अपने विषय पर चर्चा करें, जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इससे आप हमारे द्वारा दी जाने वाली जानकारी आसानी से पा सकेंगे। बढ़ते हैं अपने आज के विषय की तरफ और बात करते हैं किडनी खराबी के संकेतों के बारे में, जिसको इग्नोर करना घातक साबित हो सकता है। किडनी मनुष्य के शरीर का एक ऐसा हिस्सा है जो बेशक दिखाई नहीं देता, पर इसका काम इतना महत्वपूर्ण होता है कि किसी कारण से किडनी में खराबी आ जाए तो इससे आपके सभी अंग प्रभावित हो सकते हैं। इस बात की जानकारी बहुत कम लोगों को है कि किडनी में खराबी के कारण शरीर के बाकी अंग भी प्रभावित होते हैं, क्योंकि किडनी का काम ब्लड को साफ करना होता है, शरीर से जहरीले पदार्थ को यूरिन के माध्यम से बाहर करना होता है। यूरिन का निर्माण भी किडनी द्वारा ही किया जाता है। साथ ही ये बोन्स और मसल्स को मजबूत बनाने का काम भी करती है। किडनी इतने सारे काम करती है और इस बीच अगर किडनी में कोई समस्या आ जाए तो उसके कारण शरीर के अंग सुचारू रूप से नहीं चलते, जिसके कारण शरीर को कई गंभीर समस्या का सामना करना पड़ सकता है। अब बात करते हैं किडनी खराबी के संकेतों के बारे में। किडनी खराबी का पहला संकेत है थोड़ी-थोड़ी देर में पेट दर्द होना। अगर आपको पेट में दाएं या बाएं तरफ बहुत तेज दर्द होता है जो आपको लगातार न हो, थोड़ी-थोड़ी देर में हो, तो इसको इग्नोर करना आपकी किडनी के लिए हानिकारक हो सकता है, क्योंकि ये संकेत किडनी खराबी का हो सकता है। अगला है बुखार आना। अगर किसी को बार-बार ठंड लगकर बुखार आता है और बुखार बहुत तेज़ है तो ये संकेत है कि किडनी खराब हो सकती है। अगला है उल्टी जैसा मन होना। अगर किसी को बुखार के साथ-साथ उल्टी भी हो रही हो तो ये भी किडनी खराबी का संकेत हो सकता है। अगला है यूरिनरी फंक्शन में बदलाव होना। रात के समय बार-बार यूरिन जाना, यूरिन में ब्लड, यूरिन में झाग, यूरिन पास करने में दर्द या जलन होना, ये सभी संकेत किडनी खराबी के हो सकते हैं। इसको बिना नज़रअंदाज किए हुए आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। किडनी खराबी का अगला संकेत है शरीर के अंगों में सूजन आना। किडनी में खराबी आने का एक सबसे बड़ा संकेत होता है शरीर में सूजन आना, क्योंकि किडनी का काम शरीर से अतिरिक्त पानी निकालने का होता है।
जब kidney अपना काम सही ढंग से नहीं कर पाती तो इससे शरीर में पानी बढ़ जाता है, जो शरीर में सूजन कर देता है। इसीलिए शरीर की सूजन को इग्नोर ना करें और तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। अगला संकेत है सांस लेने में तकलीफ होना। जब kidney खराब होती है तो शरीर में पानी भरने लगता है, जिसके कारण यही पानी फेफड़ों में भी भर जाता है। जब आपके फेफड़े अपना काम ठीक से नहीं कर पाते तो सांस लेने में तकलीफ जैसी समस्या हो सकती है। अगर आपको सांस लेने में तकलीफ है तो ये kidney खराबी का संकेत हो सकता है। अगर आप धूम्रपान करते हैं तो ये समस्या उसके कारण भी हो सकती है, पर इसको इग्नोर करना आपके लिए हानिकारक हो सकता है, इसलिए आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। इसके अलावा भूख में कमी होना और नींद ना आना भी kidney खराबी का संकेत हो सकता है। इसको नज़रअंदाज न करें, ये हानिकारक हो सकता है। अब बात करते हैं kidney खराबी की जांच के लिए कौन से टेस्ट करवाना सही होता है। सबसे पहला टेस्ट है यूरिन टेस्ट। इस टेस्ट में यूरिन में पाए जाने वाले एल्बुमिन की जांच की जाती है। एल्बुमिन जो कि एक तरह का अच्छा प्रोटीन होता है, जो kidney खराबी होने की वजह से यूरिन के रास्ते शरीर से बाहर निकल जाता है। दूसरा टेस्ट है ब्लड क्रिएटिनिन टेस्ट। इस टेस्ट में हमारे ब्लड में क्रिएटिनिन की मात्रा की जांच की जाती है। क्रिएटिनिन भी एक तरह का प्रोटीन होता है, पर यह वेस्ट प्रोटीन होता है जिसका शरीर में कोई काम नहीं होता। इसको kidney यूरिन के माध्यम से बाहर कर देती है तो शरीर स्वस्थ रहता है। लेकिन किसी कारण अगर kidney क्रिएटिनिन को बाहर नहीं कर पाती तो ये शरीर को नुकसान पहुंचाता है। अगला टेस्ट है जीएफआर। इस टेस्ट के जरिए डॉक्टर इस बात का पता लगाते हैं कि आपकी kidney सही तरह से काम कर रही है या नहीं। आपकी kidney कितने प्रतिशत ब्लड को साफ करने में सक्षम है, इस बात की जानकारी जीएफआर टेस्ट से मिलती है। अगला टेस्ट है अल्ट्रासाउंड और सीटी स्कैन। इन दोनों टेस्ट में अंदरूनी अंग की तस्वीर को देखकर समस्या का पता लगाया जाता है। इस टेस्ट के माध्यम से kidney में सिस्ट या ट्यूमर की पहचान आसानी से हो जाती है। kidney की जांच का अगला टेस्ट है बायोप्सी। इस टेस्ट में kidney से एक छोटा टिश्यू का टुकड़ा निकालकर उसकी जांच की जाती है, जिससे kidney खराबी की स्टेज का पता चल जाता है कि kidney कितनी प्रतिशत खराब हो गई है। तो ये हैं सभी जांच जिनके बाद आप kidney की खराबी का पता लगा सकते हैं। अब बात करते हैं kidney खराबी के आयुर्वेदिक उपचार के बारे में। जब kidney खराब हो जाती है तो उसको आयुर्वेदिक उपचार की सहायता से ठीक किया जा सकता है। वर्तमान समय में आयुर्वेदिक उपचार के माध्यम से kidney जैसी समस्या को आसानी से ठीक किया जा सकता है। जिस बीमारी का उपचार एलोपैथी में नहीं है, आज उसका इलाज आयुर्वेद में संभव है। आयुर्वेदिक उपचार पूरी तरह प्राकृतिक है, जिसका कोई भी दुष्प्रभाव नहीं है। इस उपचार में जड़ी बूटियों द्वारा इलाज किया जाता है, जिसमें kidney ट्रांसप्लांट और Dialysis जैसी समस्या से गुजरना नहीं पड़ता।
अगर आप kidney की समस्या से परेशान हैं तो इसके लिए आप कर्मा आयुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। कर्मा आयुर्वेदा उपचार केंद्र में आपको kidney से जुड़ी सभी प्रकार की समस्या का समाधान मिलता है। कर्मा आयुर्वेदा का उपचार पूरी तरह प्राकृतिक है, जिसका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता। कर्मा आयुर्वेदा में आपको सफल इलाज के साथ साथ बेहतर आहार की जानकारी भी दी जाती है, जो आपके स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होती है। अगर आप Dialysis और kidney ट्रांसप्लांट जैसी समस्या से दूर रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप कर्म आयुर्वेदा उपचार केंद्र से संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही अपने विचार और सुझाव भी आप हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। अगर आप kidney की किसी भी समस्या से परेशान हैं तो आप हमें व्हाट्सएप के माध्यम से भी संपर्क कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अब मैं आपसे विदा लेती हूँ और मैं फिर मिलूंगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।